नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant को ईडी ने भेजा चौथी समन, 23 सितंबर को बुलाया। Ranchi जमीन घोटाला मामले में ईडी ने Jharkhand के मुख्यमंत्री को फिर समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया है। बता दें कि यह चौथी बार है जब जमीन घोटाले की जांच कर रही प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने हेमंत सोरेन को समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया है। ईडी ने 23 सितंबर को Ranchi स्थित कार्यालय में उपस्थित होने को कहा है। इससे पहले ईडी ने हेमंत सोरेन को तीसरा समन भेजकर पूछताछ के लिए 9 सितंबर को हाजिर होने को कहा था। वहीं दूसरी ओर हेमंत सोरेन ने इस जमीन घोटाले से जुड़े मामले में ईडी के समन को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर रखी है। बता दें, इस याचिका पर सोमवार 18 सितंबर को सुनवाई होनी है। ईडी ने भी सुप्रीम कोर्ट में कैवी एक्ट दाखिल कर अपना पक्ष सुनने का आग्रह किया है। इधर हेमंत सोरेन को एक के बाद एक समन जारी करने का क्रम भी ईडी ने जारी रखा है। पिछले समन पर हेमंत सोरेन ने ईडी को पत्र भेजकर जानकारी दी थी कि वह जी ट्वेंटी समिट में राष्ट्रपति द्वारा आयोजित भोज में शामिल होने दिल्ली जा रहे हैं, इस कारण नहीं आ सकते हैं। Jharkhand से दसवीं बारहवीं पास करने वाले सभी छात्रों को मुफ्त कोचिंग। राज्य सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर मेधावी छात्र छात्राओं को विभिन्न प्रवेश परीक्षाओं तथा प्रतियोगिता परीक्षाओं को निःशुल्क कोचिंग उपलब्ध कराने का निर्णय किया है। बता दें, मेडिकल, इंजीनियरिंग एवं अन्य प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी के लिए मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना तथा यूपीएससी, जेपीएससी सहित अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए मुख्यमंत्री एकलव्य प्रशिक्षण योजना शुरू की जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि Jharkhand के स्थानीय निवासी के अलावा Jharkhand से दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई करने वाले अन्य राज्यों के विद्यार्थी भी इसका लाभ ले सकेंगे, बशर्ते उनके परिवार की वार्षिक आय आठ लाख रुपए से अधिक नहीं हो। बता दें, खाद्य सुरक्षा योजना के लाभुकों को भी इसका लाभ मिलेगा। पीएम विश्वकर्मा योजना के शुभारंभ पर Ranchi में कार्यक्रम। पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत के अवसर पर Ranchi के मोराबादी में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। यहां पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शिल्पकारों और कारीगरों को संबोधित किया। बता दें, विश्वकर्मा पूजा पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की है। इस अवसर पर राजधानी Ranchi में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। राजधानी के मोराबादी स्थित आर्यभट्ट सभागार में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि आने वाले दिनों में यह योजना देश के करोड़ों शिल्पकारों और कारीगरों के लिए वरदान साबित होगा। केंद्रीय मंत्री ने कार्यक्रम की समाप्ति के बाद कहा है कि आज के दिन पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत होने के बाद ग्रामीण और सुदूर क्षेत्रों में रहने वाले जितने भी शिल्पकार या कारीगर हैं वह सभी लाभान्वित होंगे।
विनोबा भावे विश्वविद्यालय स्थापना दिवस कार्यक्रम में राज्यपाल ने की शिरकत। विनोबा भावे विश्वविद्यालय हजारीबाग का बत्तीसवां स्थापना दिवस रविवार 17 सितंबर को मनाया गया, जिसमें बतौर मुख्य अतिथि विश्वविद्यालय के कुलाधिपति सह Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने छात्रों को संबोधित किया। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि आज का युग प्रतियोगिता आधारित युग है, इसलिए आज के छात्रों को विभिन्न चुनौतियों का कुशलतापूर्वक सामना करना पड़ेगा, तभी छात्र सफलता प्राप्त कर पाएंगे। वहीं राज्यपाल ने कहा है कि हमारे विद्यार्थी समय का सदुपयोग करें, वे समय सारणी बनाकर उसके अनुरूप कार्य करें, पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करें, एक समय में एक ही काम करें। उन्होंने कहा है कि आप सभी सामाजिक दायित्वों के निर्वहन के लिए सचेष्ट रहें। संसद का विशेष सत्र में कई जन उपयोगी बिल पर होगी चर्चा। अर्जुन मुंडा। सोमवार से संसद के विशेष सत्र की शुरुआत हो रही है। इसको लेकर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि कल से जो विशेष सत्र की शुरुआत हो रही है उसमें कई अहम बिल पर चर्चा की जाएगी। Ranchi में पत्रकारों से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री ने ये बातें कही है। बता दें, संसद के विशेष सत्र में शामिल होने के लिए केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा दिल्ली जाएंगे। उन्होंने कहा है कि कल से शुरू होने वाले इस विशेष सत्र में कई मुद्दों पर चर्चा होनी है। सोमवार से प्रारंभ होने वाले सत्र में कई बिजनेस के मुद्दों पर चर्चा होगी। इसके अलावा कई ऐसे जन उपयोगी बिल हैं जिस पर सदन में चर्चा की जाएगी। पलामू में थाने से बाइक छुड़ाने गए यूट्यूबरों ने किया हंगामा। Jharkhand के पलामू जिले में जब्त वाहनों को छुड़ाने के लिए दबाव बनाने की मंशा से पुलिस के साथ बहस करने के आरोप में पांच यूट्यूबर को गिरफ्तार किया गया है। यह जानकारी एक सीनियर अधिकारी ने दी है। पुलिस ने शुक्रवार देर रात विश्रामपुर थाना क्षेत्र में अभियान चलाकर एक दुर्घटना में शामिल मोटरसाइकिल और एक कार समेत कई वाहनों को जब्त कर लिया है। बता दें, विश्रामपुर के एसडीपीओ सुरजीत कुमार ने कहा है कि पांच यूट्यूबर ने खुद को पत्रकार बताते हुए थाने में पहुंच गए और पुलिस के साथ बहस की। साथ ही जब्त वाहनों को जुर्माना लगाए बिना नहीं छोड़े जाने पर पुलिसकर्मियों को सबक सिखाने की चेतावनी दी है। पुलिस के अनुसार इसके बाद उन्हें पुलिस के कर्तव्य निर्वहन में बाधा डालने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। भूमाफिया पैरवी करने पहुंचे एसएसपी कार्यालय, पुलिस ने सड़क पर कराई परेड। राजधानी Ranchi में भूमाफिया पर पुलिस की टेढ़ी नजर पड़ चुकी है। रविवार को एसएसपी चंदन सिन्हा के निर्देश पर दो भूमाफियाओं को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे पहुंचा दिया गया। बता दें, दोनों एसएसपी से एक मामले को लेकर मिलने पहुंचे थे। इसी दौरान उनके आचरण को संदिग्ध पाकर एसएसपी ने दोनों को गिरफ्तार करने का निर्देश दिया। इसके बाद पुलिसकर्मियों ने दोनों भूमाफियाओं को गिरफ्तार कर लिया है। Ranchi के नामकुम थाना क्षेत्र सहित कई इलाकों में दबंगई कर जमीन हड़पने वाले अशोक पासवान और रंजीत भुटकुमार उर्फ रंजीत पाहन को Ranchi पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
ईडी के खिलाफ Cm Hemant ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की एक और याचिका। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में क्रिमिनल रिट पिटीशन के बाद आईए दायर की है। दोनों याचिकाओं पर सोमवार 18 सितंबर को सुनवाई होगी। मुख्यमंत्री की ओर से याचिका फाइल करने वाली सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता श्वेता सिंह परिहार ने यह जानकारी दी है। हालांकि अभी तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि सीएम द्वारा ईडी के खिलाफ दायर आईए में किस बात का जिक्र किया गया है। वैसे सीएम ने क्रिमिनल रिट पिटीशन के जरिए जमीन घोटाला मामले में जारी ईडी के समन और पीएमएलए की कुछ धाराओं पर आपत्ति जताते हुए ईडी के अधिकार को चुनौती दी है। खास बात है कि क्रिमिनल रिट पिटीशन पर 15 सितंबर को सुनवाई होनी थी, लेकिन 13 सितंबर को ही सीएम के अधिवक्ता की तरफ से स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए सुनवाई की अगली तारीख देने की मांग की गई थी। Ranchi के एचईसी में मनाया गया विश्वकर्मा पूजा। भारत की आन बान और शान कहे जाने वाले एचईसी में रविवार को धूमधाम से विश्वकर्मा पूजा मनाया गया। देश में कई कीर्तिमान रच चुकी एचईसी के तीनों प्लांट में भगवान विश्वकर्मा की प्रतिमा स्थापित की गई। बता दें, पूजा करने आए कर्मियों ने भगवान विश्वकर्मा से यह प्रार्थना की है कि एचईसी जैसे देश और दुनिया में अपना नाम स्थापित कर चुका है, उसी प्रकार आगे भी यह संस्थान दिन दोगुनी रात चौगुनी आगे बढ़ती रहे। विश्वकर्मा पूजा के मौके पर एचईसी घूमने गए लोगों ने कहा है कि आज कहीं ना कहीं एचईसी में होने वाले विश्वकर्मा पूजा का उत्साह कम होता दिख रहा है, क्योंकि एचईसी में काम करने वाले कर्मचारियों को पिछले कई महीने से वेतन नहीं मिला है। Jharkhand में बिजली दर में बढ़ोतरी का विरोध करेगी भाकपा। Jharkhand में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई ने लोकसभा और विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। इसी क्रम में रविवार को Ranchi में सीपीआई के प्रदेश कार्यालय में राज्य कार्यकारिणी की बैठक की गई, जिसमें जिलावार प्रभारी की नियुक्ति की गई। बैठक के दौरान सर्वसम्मति से यह फैसला लिया गया कि Jharkhand में बिजली दरों में बढ़ोतरी के प्रयास का पार्टी विरोध करेगी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की Jharkhand राज्य कार्यकारिणी की बैठक राष्ट्रीय परिषद के सदस्य कन्हाई पहाड़िया की अध्यक्षता में Ranchi के प्रदेश कार्यालय में संपन्न हुई। बैठक में मुख्य रूप से भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के वरिष्ठ नेता सह पूर्व सांसद भुवनेश्वर प्रसाद मेहता, राज्य सचिव महेंद्र पाठक और अजय सिंह उपस्थित थे। कांके गोलीकांड में पुलिस ने तेज की कार्रवाई। राजधानी में भूमाफियाओं के खिलाफ पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करने का काम शुरू कर दिया है। इसी कड़ी में जमीन कारोबारी अवधेश यादव पर हुई फायरिंग के फरार आरोपी चितरंजन सिंह के होटल और एक प्रतिष्ठान को पुलिस ने तत्काल प्रभाव से बंद करवा दिया है। गोलीबारी के वारदात के बाद चितरंजन फरार चल रहा है। हालांकि पुलिस ने यह पुष्टि नहीं की है कि चितरंजन के होटल एवं दूसरे कारोबार उन्होंने बंद करवाए हैं। बता दें, Ranchi के कांके में जमीन कारोबारी अवधेश यादव पर हुए हमले के मामले में फरार मुख्य आरोपी भूमाफिया चितरंजन सिंह पर दबिश बढ़ा दी गई है।
गेतलसूद डैम में मछलियों की मौत, जांच के आदेश। Ranchi के गेतलसूद डैम में मछलियों की मौत हुई है। मामले में मंत्री ने जांच के आदेश दिए हैं। घटना के पीछे साजिश की आशंका है। बता दें, Ranchi के अनगढ़ा स्थित गेतलसूद डैम में मछलियों की मौत से हड़कंप मच गया है। विभागीय मंत्री बादल पत्रलेख ने इसे गंभीरता से लेते हुए मछलियों की मौत की जांच के आदेश विभागीय सचिव को दिए हैं। मंत्री ने कहा है कि गेतलसूद में कुल 24 केज हैं, जिनमें से चार केज में मछलियों की मौत हुई है। समिति के अध्यक्ष की माने तो करीब 8000 मछलियों की मौत हुई, जबकि महेशपुर केज में सभी मछलियां सुरक्षित हैं। मंत्री बादल पत्रलेख के आदेश के बाद विभाग के सचिव ने जिला मत्स्य पदाधिकारी को निर्देश दिया है कि रविवार को मामले की जांच करें और मत्स्य पालकों को बीज और सीड दोनों उपलब्ध कराएं। लोकसभा चुनावों के लिए तैयार है Jharkhand कांग्रेस। हैदराबाद में दो दिवसीय कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर एवं कांग्रेस विधायक दल नेता आलमगीर आलम शामिल हुए। इस दौरान दोनों नेताओं ने पार्टी के शीर्ष नेताओं को 2024 के चुनावों को लेकर प्रदेश कांग्रेस की तैयारी से संबंधित जानकारी साझा की है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने शीर्ष नेताओं को जानकारी देते हुए कहा है कि प्रदेश में पंचायत स्तर से लेकर मुख्यालय तक कांग्रेस कार्यकर्ताओं की टीम पूरी तरह से तैयार है। साथ ही Jharkhand में चल रहे कार्यक्रमों के साथ संगठन के मामलों पर भी प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी व अन्य सीनियर नेताओं को विस्तृत जानकारी दी है। जेपीएससी को दो महीने में संशोधित रिजल्ट जारी करने का आदेश। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस नवनीत कुमार की खंडपीठ ने जेपीएससी को दो माह में सहायक टाउन प्लानर नियुक्ति साक्षात्कार का संशोधित परिणाम जारी करने का निर्देश दिया है। अदालत ने शनिवार को इस संबंध में निर्णय सुनाते हुए जेपीएससी को वैसे लोगों की उम्मीदवारी रद्द करने का निर्देश दिया जिनके पास आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 10 अगस्त 2020 तक institute of town planner of India का प्रमाण पत्र नहीं था। साक्षात्कार में बुलाए गए एक सौ छियासी वैसे उम्मीदवार का आवेदन भी रद्द करने का निर्देश दिया है जो प्रमाण पत्र नहीं होने पर भी साक्षात्कार में शामिल हुए थे। कोडरमा में ब्लू स्टोन के अवैध खदानों पर प्रशासन की कार्रवाई। कोडरमा जिला प्रशासन ने रविवार को ब्लू स्टोन के अवैध उत्खनन को लेकर बड़ी कार्रवाई की है। वाइल्ड लाइफ वन प्रमंडल जिला प्रशासन, खनन विभाग और कोडरमा पुलिस ने संयुक्त रूप से अभियान चलाकर लोकाई के पास जंगली क्षेत्र में करीब 10 एकड़ भूभाग पर अवैध उत्खनन के खिलाफ कार्रवाई की है। पिछले दिनों ब्लू स्टोन के अवैध उत्खनन और कारोबारों को लेकर बता दें प्रकाशित हुई खबर के बाद जिला प्रशासन ने यह कार्रवाई की है। लोकाई के पास जंगली क्षेत्र में कार्रवाई में कोडरमा, हजारीबाग, गिरिडीह और चतरा वाइल्ड लाइफ की टीम शामिल रही। वहीं वाइल्ड लाइफ के डीएफओ अवनीश चौधरी की अगुवाई में अवैध उत्खनन को खिलाफ कार्रवाई को अंजाम दिया गया है।
लातेहार के पेट्रोल पंप में लूट, पाँच घंटे में खुलासा। लातेहार जिले के चंदवा थाना क्षेत्र के पेट्रोल पंप में हुई लूट की घटना का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। शनिवार को क्षेत्र के मालहन रोड स्थित पेट्रोल पंप में दो हथियारबंद अपराधियों ने लूटपाट की वारदात को अंजाम दिया था। घटना की सूचना पर पहुँची पुलिस ने पाँच घंटे के अंदर ही इस लूटपाट का खुलासा कर दिया है। रविवार को एसपी कार्यालय में एसडीपीओ संतोष कुमार मिश्रा ने बताया है कि दो बाइक सवार बदमाश चंदवा के मलहन रोड पर स्थित पेट्रोल पंप लूटपाट की थी। लूट की सूचना पर एसपी अंजनी अंजन ने एक टीम गठित की थी। पुलिस निरीक्षक सह थाना प्रभारी बबलू कुमार के नेतृत्व में टीम ने वारदात में शामिल मुख्य अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया है। Jharkhand में पंचायत स्तर पर खोले जाएँगे 4000 उत्कृष्ट विद्यालय। राज्य सरकार बच्चों को बेहतर शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए लगातार कार्य कर रही है। इसके लिए राज्य में 80 उत्कृष्ट विद्यालय खोले गए हैं। अगले चरण में पंचायत स्तर पर 4000 और विद्यालय खोले जाएँगे। सरकार द्वारा इसकी प्रक्रिया भी शुरू की गई है। उक्त बातें पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने शनिवार को Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ के राज्य स्तरीय अधिवेशन में कही है। अधिवेशन का आयोजन गोस्सनर थियोलॉजिकल कॉलेज के हॉल में किया गया था। अधिवेशन में राज्य भर के शिक्षक शामिल हुए। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार शिक्षकों की समस्याओं के समाधान को लेकर गंभीर नहीं थी, इस कारण आज शिक्षकों की समस्याओं का समाधान नहीं हो सका है। गुमला में अब नक्सली अपनी जेब भरने में लगे हैं। एसपी गुमला जिले में अब नक्सली अपनी जेब भरने में लगे हुए हैं। भाकपा माओवादी हो या पीएलएफआई के सदस्य, इनका एक ही मकसद बच गया है, लेवी वसूलो और अपनी जेब भरो। ये बातें गुमला जिला के पुलिस अधीक्षक हरविंद्र सिंह ने कही है। बता दें, एसपी ने कहा है कि एक समय था जब नक्सली चरम पर था, अब धीरे धीरे नक्सलवाद समाप्त हो रहा है। फिर भी हम यह नहीं कह सकते कि नक्सलवाद पूरी तरह से समाप्त हो गया है। उन्होंने कहा है कि भाकपा माओवादी का विस्तार तेलंगाना, छत्तीसगढ़, बिहार से लेकर Jharkhand तक है। हालाँकि जिस प्रकार पुलिस काम कर रही है, आने वाले 10 से 15 सालों में नक्सली और नक्सलवाद दोनों अंतिम सांस लेता नजर आएगा। धनबाद में बड़ा हादसा, गोफ में समा गई तीन महिलाएँ। बीसीसीएल के कुसुंडा क्षेत्र में तीन महिलाएँ हादसे का शिकार हो गई है। क्षेत्र के गोंदूडीह कोलियरी में संचालित आउटसोर्सिंग परियोजनाओं के पास ट्रांसपोर्टिंग रोड पर एक गोफ बना हुआ है। रविवार की दोपहर तीन महिलाएँ शौच कर वापस लौट रही थी। इसी दौरान तीनों गोफ में गिर गईं। तीनों महिलाएँ छोटकी बउआ बस्ती की रहने वाली है। शोर सुनकर आसपास के लोग मौके पर इकट्ठा हो गए। हादसे की सूचना पर पुलिस और सीआईएसएफ की टीम मौके पर पहुँची और बचाव कार्य में जुट गई है। प्रबंधन टीम जेसीबी के घटना स्थल पर मौजूद मलबे को हटाकर महिलाओं को निकालने का प्रयास कर रही है। इस हादसे के बाद से स्थानीय लोगों में काफ़ी रोष है।
सन्ना के प्रेमी को भेजा गया जेल। एल एन टी फाइनेंस में काम करने वाली सन्ना की मौत मामले में उसके प्रेमी राजीव को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। सन्ना की बहन ने शनिवार को राजीव पर हत्या का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज करवाई थी। शनिवार को सन्ना का शव उसके ही लिव इन पार्टनर के कमरे से बरामद हुआ था। बता दें, सन्ना के परिजनों ने हत्या कर शव फंदे से लटकाने का आरोप लगाया था। सन्ना परवीन मूल रूप से जमशेदपुर के परसुडीह की रहने वाली थी और वर्तमान में एकलव्य अपार्टमेंट में राजीव के साथ लिव इन में रह रही थी। दोनों Ranchi स्थित एल फाइनेंस कंपनी में कार्यरत थे। धन्यवाद।